नमस्कार भारत होमियोपैथी के योट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विटी लीगो यानि सफेद दाग के सर्फ्ष्ट इलाज के बारे में या यूं कहें विटी लीगो में सफेद दाग में सर्फ्ष्ट दवाई कौन सी है आज मैं आपको बताने वाला हूं सबसे पहले हमीं समझना होगा विटी लीगो होता क्यों है विटी लीगो होने के क्या का पारणट रहना है और है विटी लीगो या सफेद दिखाई दे सकते हैं या फिर मेनोपोस जब शालू होता है उनमें तो उस समय हार्मोनल चेंजिस की वज़े से उनकी स्किन पर उन्हें सफेद दाग दिखाई दे सकते हैं और थर्ड रिजन रहता है जैनि यानि अगर आपके फोर फादर या आपके पेरेंट्स में से किसी को भी सफेद दाग विटीलीको की प्राब्लम रही है तो वो बच्चे में आने के भी चांसिस होते हैं और इन सब के साथ साथ एक बहुत ही common reason रहता है जो सफेद दाग यानि विटीलीको का main कारण माना जाता है वो होता है हमारा immune system यानि यह होता है auto immune disorder जब आपके स्किन पर सफेद दाग आने शुरू होते हैं इसका मतलब आपका ही immune system आपकी skin cells को damage पहुचा रहे हैं, melanocyte cells को damage पहुचा रहे हैं जिसकी वज़े से melanin का pigment नहीं हो रहा और आपकी skin पर आपको सफेद दाग दिखाई दे रहे हैं, तो basically vitally को ये होता है और किन वज़े से होता है, ये भी मैंने आपको बता दिया, आप बात करते हैं इसकी सरफशेष्ट दवाई की या इलाज की, एक मातर इलाज बोलूगा मैं इसको क्योंकि reason ये है, अगर हम बात करें allopathy की, तो allopathy में generally doctors estroids देते हैं estroids की वज़े से अगर आपका सफेद दाग ठीक होने लग रहा है, जैसे ही आप estroids खाना बंद कर देंगे, आपका सफेद दाग दुबारा बढ़ने लगेगा तो इसी वज़े से कई लोगों के सफेद दाग बने रहते हैं, क्योंकि वो starting में allopathy treatment को opt कर लेते हैं result क्या रहता है, उनका treatment इस direction में चले जाता है, जहां से वो reversal vitiligo आपको देखने को मिलता है, यानि जब vitiligo आप starting में estroids ले रहे हैं, जब तो रुख जाएगा, लेकिन estroids जैसे आपने लेना बंद करा, उसके बाद क्या result होता है, vitiligo double attack करता है, यानि आपका immune system hyperactive हो जाता है, आप अपने सफेदाग को ठीक कर सकते हैं, वही आयरुदिक treatment की अगर हम बात करें, कई patient आयरुदिक treatment लेना start करते हैं, लेकिन हमें देखने को यह मिलता है, वो treatment को continue नहीं कर पाते हैं, क्योंकि जो दवाईयों का taste होता है, और जो जड़ी बूटिया होती है, काढ़ा प बात करें है, homeopathic treatment की, जो की vitiligo का एक मातर इलाज है, सर्फ श्रिष्ट इलाज है, कैसे? homeopathic treatment में जो medicines दी जाती है, उनका ना तो कोई side effect होता, प्लस वो खाने में आपको अजीव taste की नहीं लगती, साथी साथ आप इन्हें बहुत लंबे समय तक भी खाएंगे, तो इससे आपकी body पर कोई adverse effect नहीं पड़ता, और ये आपके immune system को modulate कर सकती है, जहां आपका immune system hyperactive होकर, melanocytes cells को damage पहुचा रहा है, वहीं अगर आप भारत हों में पैथी से medicines ले रहे हैं, भारत हों में पैथी से मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहां पर customized medicines दी जा रहे हैं, जो patient to patient vary करती है, अगर आपकी वीमारी का root cause अलग है, आपके शरीर में आपको लक्षण अलग दिखाई दे रहे हैं, कारण अलग हैं, तो दवाईयां सेम कैसे हो सकते हैं, दवाईयां भी अलग होती हैं, और इसी वज़े से results बहुत अच्छे देखने को मिल रहे हैं, भारत हों अपनी सफेद दाकी फोटोस क्लिक करकर इस नंबर पर वर्टस भी कर सकते हैं, हमारे दॉक्तर की टीम खुद आपसे contact करेगी और आपको एक proper advice देगी, तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है, तो वीडियो को like करिएगा, और ऐ ऐसे ही informative वीडियो देखना आपको पसंद आता है, या आप देखना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को subscribe करेगा, thank you for watching.